आप लोगों को खुशामदीद कहता है दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताक के मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो एमजटी 411 मनी एंड बैंकिंग का जो हमारा कुईव नमबर टू आया हुआ है उस हवाले से हैं तो चलिए हम लोग अपना कुईव देखते हैं इसमें फर्स्ट है जी बैंक प्रवाइड वेरियस फर्विशिव इजी इसमें फर्स्ट वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब आजेगा इसमें फर्स्ट वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब है थर्ड कॉस्टन है विच फॉलोविंग इस कंचिडर्ड लाइक बॉंड इसुट पार्विशिव इसका लगाया वो मतलब चेक अबल डिपाफिट लगाया थाइड वाला लेकिन इसका जो ओरिजिनल बगलर है वो फस्ट वाला है ट्रायररी बिल क्योंके गोवर्मेंट जो है वो ट्रायररी बिल इसका रही होती है विद रिस्ट तो बॉंड नेफ्ट है जी इस अपर चेज पाइस बिल की जो अजर सब्सक्राइब तो इसका रही है विद रिस्ट अरण चेज श्ट वाला है एक राइस। ना जो इसका ठीक जो बगाया नेक्से seger-je credit risk arises as a result of which is one of the following consequences it arises when loan is not repaid it arises because the certain demand of funds it arises when the two sides of balance sheets not match up and last it arises when bank make additional profit using डेरिवेटिव तो हमारा जो है इसका अंजर जवाब वो फेकंड वाला इतराइब विकाफ दिफटन डेमांड ऑफ फंड तो फेकंड वाला जो है वो इसका ठीक जवाब आजएगा नेस्ट है जी विच अस्ट फॉल्वंग इस नॉट डिपफिटरी इंसिश्चिन इसमें इसमें इंशॉर्ण कंपनी वह एक्वर्टियू जब करेडिटे की जवाब जाया है तो फेकंड यूडियों जब है वो हमारा न तो यही हमारा इसका ठीक जवाब बन जाए का आखरी नेकस्ट है जी हमारे जो इसमें हमारे जो कि 재미 हो डूल जो कि हाट जार वाएफ हरे वह तन है तो फिसके चुल जो आंसर आएगा वो 18% है 55% है और 18 शरीय बाहतर है तो मतलब 35% जो है वो इसका ठीक जवाब आजाएगा मतलब 2nd वाला इसका जवाब आजाएगा 9th number पे है जी, Banks clearly specify the amount of risk that individual trader make take to be manage fill in the blanks इसमें operational risk है, trading risk है, servent risk है और liquidity risk है तो इसमें trading risk है जो है वो I think आयता है, second वाला जो है वो इसका ठीक जवाब बन जागा हमारे पर last question है जी, इसका if the bank is holding its liability on floating rate and if it is fixed rate of interest as a result fill in the blanks इसमें भी rise of liquidity है, credit है और interest rate है और last minute default है interest rate मैंने इसका third जवाब जो है वो लगा दिया है, तो दोस्तों ये था हमारा quiz M.G.T. 411 का money and banking का उमीद है, आप लगों को काफे फरा idea मिल गया होगा, मौफिन भाई का YouTube channel virtual student support services और मौफिन भाई की website virtual student support services vuffff.com देखते रही है और मौफिन भाई को इतुआ में याद इन ен रही है झाइए ऑन अरुब चाज से जो मौाई आप लगों कर ठा दो जव आए मौब का प užीजि और 5 equals